Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज हम थ्री Layer wala frock की कटिंग और stitching शेयर करेंगे। तो इसका आप लुक देख सकते हैं, कितना प्यारा लग रहा है ये ड्रेस और कितना इसमें घेरा है। ये ड्रेस कितना सुंदर लग रहा है फ्रेंड। तो पहले आप इसको अच्छे तरीके से पूरा ड्रेस देख लीजिए। अब चलिए हम इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो ये मेरा फैब्रिक है तीन meter, जो कि क्रैप है। और तो इसकी कटिंग हम कुछ इस तरीके से करेंगे। तो ये मेरा टॉप पार्ट रहेगा, जिसका लंबाई रहेगा तेरह इंच और एक इंच सिलाई मार्जिन के लिए। तो इसका चौदह इंच पे हम कटिंग करेंगे। और ये मेरा एक चुन्नट का रहेगा फर्स्ट वाला, जो कि नौ इंच पे रहेगा। इसमें एक इंच हम प्लस करेंगे तो इसकी कटिंग दस इंच पे होगी। और सेकेंड वाला है, इसके भी नौ इंच है, तो इसमें भी हम एक इंच प्लस करेंगे तो दस इंच पे इसके भी कटिंग होगी। और इसका भी हम नौ इंच लेंगे, इसमें भी एक इंच प्लस करेंगे तो दस दस इंच का तीन चुनट हम रेडी करेंगे और एक इंच सिलाई मार्जिन में जाएगा। तो यहाँ पे तेरह इंच मेरा टॉप पार्ट रहेगा, नौ इंच का फर्स्ट वाला घेरा, सेकेंड वाला भी नौ इंच का और थर्ड वाला भी। तो ऐसे करके इसका टोटल लेंथ है चालीस इंच। तो इस तरीके से हम ये ड्रेस बनाएंगे। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसको फोर फोल्ड करके इसको अच्छे तरीके से हम यहाँ पे बिछा लेंगे और जो भी मेरा तिरछा कपड़ा है तो इसको हम सीधी लाइन ड्रॉ करके उसको निकाल लेंगे। अब यहाँ पे कंधे के लिए छः इंच पे और आर्म होल के लिए भी हम छः इंच पे निशान लगा के दोनों लाइनों को इस तरीके से हम मिला लेंगे। अब यहाँ पे हम चेस्ट के लिए निशान लगाएंगे। तो ये बत्तीस इंच का बना रहे हैं। तो यहाँ पे आधा इंच, यहाँ पे सोलह इंच एक तरफ का रहेगा। तो इसको डबल फोल्ड ऐसे करके इसका हाफ ले लेंगे। तो यहाँ पे आठ आया है, तो यहाँ पे आठ पे हम निशान लगा लेंगे। और इसकी लंबाई है तेरह इंच और एक इंच सिलाई मार्जिन। तो ये मेरा चौदह इंच का पूरा टॉप पार्ट रहेगा। और यहाँ कमर के लिए लगाएंगे सात इंच पे। आप अपने साइज़ के हिसाब से लगा लीजिएगा। ये जो मैं साइज़ बना रही हूँ उसका ये हिसाब साइज साइज है। और यहाँ पे सिलाई मार्जिन के लिए यहाँ पे दो इंच या फिर ढाई इंच आ, ले सकते हैं। और यहाँ पे आर्म होल के हम शेप दे देंगे इस तरीके से। और यहाँ से हाफ इंच पे कंधे को डाउन कर लेंगे। और यहाँ से गले के लिए दो इंच पे निशान लगाएंगे और इसकी लंबाई चार इंच पे। आप यहाँ पे गले के लिए जो जो आपको पसंद है आप लगा सकते हैं, यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको ऐसे शेप दे देंगे। अब इसकी कटिंग कर लेंगे।
तो ये मेरा कटिंग हो गया है। यहाँ से हम बैक को ऐसे निकाल लेंगे और फ्रंट को फिर से ऐसे टू फोल्ड करते हुए बिछा लेंगे अच्छी तरीके से। और यहाँ से गले की कटिंग कर लेंगे और यहाँ से आर्मोल के भी कटिंग कर लेंगे। ये मेरा फ्रंट फ्रंट का है। उसके बाद यहाँ पे हम तीन इंच पे निशान लगाएंगे नीचे। यहाँ पे हम टक्स डालेंगे और लंबाई भी इसकी हम तीन इंच लेंगे और यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। दोनों साइड में हाफ हाफ इंच लेते हुए यहाँ पे हम कट लगा लेंगे। दोनों साइड हम टक्स लगा देंगे। अब फिर हम बैक पार्ट को इस तरीके से ले लेंगे और डबल फोल्ड करके इसको अच्छे अच्छे तरीके से बिछा लेंगे। और बैक में आपको जो भी गला चाहिए आप अपने हिसाब से यहाँ पे ले सकते हैं। और इसमें भी हम टक्स लगा लेंगे। यहाँ ऐसे चौड़ाई साढ़े तीन इंच और इसकी लंबाई भी साढ़े तीन इंच और इसको हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे और यहाँ भी कट लगा लेंगे। अब यहाँ पे गला जो भी आपको चाहिए आप अपने हिसाब से यहाँ पे कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा गला भी कट हो गया, मेरा बैक और ये मेरा फ्रंट है। तो इसको हम साइड में कर देंगे। अब इसके हम घेरे की कटिंग करेंगे। तो इसको ऐसे टू फोल्ड करके, टू फोल्ड है ये मेरा कपड़ा। अब इसको ऐसे फोर फोल्ड में करके इसको अच्छे से बिछा के बिछा लेंगे इस तरीके से। और यहाँ पे दस इंच पे निशान लगाएंगे। इस तरीके से सारे में हम दस दस इंच पे निशान को लगा लेंगे और फिर नीचे भी हम दस इंच पे निशान लगाएंगे। ये सब कपड़े से मेरा घेर बनेगा और इसको सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ऐसे दस दस इंच के बहुत सारा पीसेस को कट कर लेंगे जो कि मेरा घेरा में जाएगा। तो ये मेरा तीन है, फर्स्ट सेकेंड ये थर्ड। तो ये दोनों इसका आप देख सकते हैं इसका कितना ज़्यादा घेरा है। इस तरीके से ये मेरा फोर फोल्ड में था, कुछ इस तरीके से है। और एक्स्ट्रा और भी हम दस दस इंच का दो और कट कर लेंगे। तो पूरा मेरा ये दस दस इंच का पांच पीसेस है। तो जो मेरा कम पड़ेगा जहाँ पे हम वहाँ पे उसको अटैच कर लेंगे, वहाँ पे हम मैनेज करेंगे इस तरीके से। तो इसको हम स्टिच करके आपको हम दिखाएंगे। जब तक यहाँ पे हम दिखा दिए कि इस तरीके से हम घेरा कट किए हैं। अब हम बाजू की कटिंग करेंगे। तो इसको हम साइड में कर देते हैं। अब यहाँ पे हम बाजू के लिए बाजू की लंबाई चौदह इंच है और इधर से लेंगे आठ इंच। यहाँ पे हम सिंपल बाजू बना रहे हैं, आपको जैसा बाजू चाहिए आप यहाँ पे ले सकते हैं। और यहाँ पे अपने कलाई के हिसाब से निशान लगा लीजिए। अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे और यहाँ से भी सीधा कर लेंगे और बाजू के बीच में कट लगा देंगे और दो बाजू की हम कटिंग कर लेंगे इस तरीके से। अब हम गले के लिए कपड़ा निकालेंगे तो इसको हम ऐसे उड़े तिरछी पट्टी निकालेंगे तो इसको यहाँ पे ऐसे हम सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ से हम डेढ़ डेढ़ इंच पे निशान लगा के इसको भी हम कटिंग कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड, और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिससे मेरा हर नया आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक टाइम पे पहुँचे। ऐसे एक और हम कट कर लेंगे इस तरीके से। तो ये मेरा उरेब पट्टी हो गया जिससे मेरा गला बनेगा। तो यहाँ पे हम टॉप पार्ट रेडी कर लिए, गला भी बना लिए हैं, यहाँ टक्स भी डाल लिए हैं और बाजू भी लगा लिए और बडी की भी सिलाई कर लिए हैं। तो ये मेरा टॉप पार्ट रेडी हो गया है। अब हम नीचे के घेरे की आ, सिलाई करेंगे। तो उसके लिए हम कैसे चुन्नट डालेंगे तो वो हम दिखाएंगे फ्रेंड। तो यहाँ पे हम फर्स्ट वाले को ले लिए हैं और पेचकस के हिसाब से ऐसे छोटे-छोटे प्लेट ऐसे डालेंगे इस तरीके से। तो जितना मेरा कमर है उसी के हिसाब से ये सारे आ, कपड़े में हम प्लेट उसी के हिसाब से डाल लेंगे कि मेरा यहाँ पे कम ज़्यादा ना हो, एक बराबर से सारे प्लेट रेडी हो जाए। तो इस तरीके से हम ये सारे कपड़े में डाल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इतना ज़्यादा कपड़ा है, इसको हम ऐसे हिसाब से डालेंगे कि ये मेरा कमर में आ जाए। तो यहाँ पे हम फर्स्ट वाला को डाल लिए हैं, यहाँ पे मेरा टॉप पार्ट है और ये मेरा फर्स्ट वाला है, तो इसको हम यहाँ पे अटैच करेंगे। और ये मेरा सेकेंड है, तो इसको भी हम चुन्नट करके रेडी कर लिए हैं, तो ये इसमें अटैच हो जाएगा। और ये मेरा थर्ड पार्ट है जो कि लास्ट है, तो इसमें भी काफ़ी ज़्यादा घेरा है, ये भी टू फोल्ड है और इसको भी हम यहाँ पे अटैच कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो चलिए हम इसको अटैच करके इसका पूरा फाइनल लुक आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे यहाँ अटैच कर लिए, देखिए इसका घेरा भी कितना ज़्यादा है। डिज़ाइन आपको कैसा लगा फ्रॉक कमेंट करके ज़रूर बताइए। जब।